पदाइश उन्तिस्वा बाब और याकूब आगे चलकर मश्रकी लोगों के मुल्क में पहुंचा और उसने देखा के मैदान में एक कुवा है और कुवें के नजदीक भेडबकरियों के तीन रेवड बैठे हैं क्यूंके चरवाहे उसी कुवें से रेवडों को पानी पिलाते और कुवें के मुँपर एक बड़ा पत्थर धरा रहता था और जब सब रेवड वहां इकठे होते थे तब वो उस पत्थर को कुवें के मुँपर से धलकाते और भेडों को पानी पिलाकर उस पत्थर को फिर उसी जगा कुवें के मुँपर रख देते थे तब याकूब ने उनसे कहा ए मेरे भाईयो तुम कहां के हो उन्होंने कहा हम हारान के हैं फिर उसने पूछा कि तुम नहूर के बेटे लाबिन से वाकिफ हो उन्होंने कहा हम वाकिफ हैं उसने पूछा क्या वो खैरियत से है उन्होंने कहा खैरियत से है और वो देख उसकी ब प्राखल भेडबक्रियों के साथ चली आती है और उसने कहा देखो अभी तो दिन बहुत है और चुपायों के जमा होने का वक्त नहीं, तुम भेडबक्रियों को पानी पिला कर फिर चराने को ले जाओ, उन्होंने कहा हम ऐसा नहीं कर सकते, जब तक कि सब रेवड जमा न हो तब हम उस पत्थर को कुएं के मुँपर से धलकाते हैं और भेड़ बक्रियों को पानी पिलाते हैं और उनसे बातें कर ही रहा था कि राखल अपने बाप की भेड़ बक्रियों के साथ आई क्यूंके वो उनको चड़ाया करती थी। जब याकूब ने अपने मामू लाबन की बेटी राखल को और अपने मामू लाबन के रेवड को देखा तो वो नजदीक गया और पत्थर को कुएं के मुँपर से धलका कर अपने मामू लाबन के रेवड को पानी पिलाया और याकूब ने राखल को चूमा और चिला चिला कर रोया और याकूब ने राखल से कहा कि मैं तेरे बाप का रिश्टादार हूँ और रिब्का का बेटा हूँ तब उसने दोड कर अपने बाप को खबर दी लाबन अपने भांजे की खबर पाते ही उससे मिलने को दोडा और उसको गले लगाया और चूमा और उसे अपने घर ल मेरी हड़ी और मेरा गोश्ट है सो वो एक महीना उसके साथ रहा तब लाबन ने याकूब से कहा क्योंके तू मेरा रिश्टादार है तो क्या इसलिए लाजम है कि तू मेरी खिदमत मुफ्त करे सो मुझे बता कि तेरी उजरत क्या होगी और लाबन की दो बेटियां थी पर राखल हसीन और खुबसूरत थी और याकूब राखल पर फरीफता था सो उसने कहा कि तेरी छोटी बेटी राखल की खातर मैं साथ बरस तेरी खिदमत कर दूँगा लाबन ने कहा उसे गैर आदमी को देने की जगा तो तुझी को देना बेहतर है तू मेरे पास रह चु और वो उसे राखल की महबत के सबब से चंद दिनों के बराबर मालूम हुए और याकूब ने लाबन से कहा कि मेरी मुदद पूरी हो गई सो मेरी बीवी मुझे दे ताके मैं उसके पास जाओं तब लाबन ने उस जगहा के सब लोगों को बुला कर जमा किया और उनकी जिय और जब शाम हुई तो अपनी बेटी लेहा को उसके पास ले आया और यاकूब उस से हम अगोश हुआ और लाबन ने अपनी लॉंडी जिल्फा अपनी बेटी लेहा के साथ कर दी कि उसकी लॉंडी हो जब सुब को मालूम हुआ कि ये तो लेहा है तब उसने लाबिन से कहा कि तूने मुझसे ये क्या किया? क्या मैंने जो तेरी खिद्मत की वो राखल की खातिर ना थी? फिर तूने क्यूं मुझे धोका दिया? लाबिन ने कहा हमारे मुलक में ये दस्तूर नहीं कि पहलोठी से पहले छोटी को ब्याह दें, तू इसका हफ़ता पूरा कर दे, फिर हम दूसरी भी तुझे दे देंगे, जिसकी खातिर तुझे साथ बरस और मेरी सिद्मत करनी होगी. याकूब ने ऐसा ही किया कि लेहा का हफ़ता पूरा किया, तब लाबिन ने अपनी बेटी राखल भी उसे ब्याह दी, और अपनी लॉंडी बिलहा अपनी बेटी राखल के साथ कर दी, कि उसकी लॉंडी हो. सो वो राखल से भी हमागोश हुआ, और वो लेहा से ज्यादा राखल को चाहता था, और साथ बरस और साथ रहकर लाबिन की खिद्मत की, और जब खुदावन ने देखा कि लेहा से नफरत की गई, तो उसने उसका रहम खोला, मगर राखल बांज रही, और लेहा हामला और उसके बेटा हुआ, और उसने उसका नाम रॉबिन रखा, क्यूंके उसने कहा कि खुदावन ने मेरा दुख देख लिया, सो मेरा शोहर अब मुझे प्यार करेगा, फिर वो हामला हुई और उसके बेटा हुआ, तब उसने कहा कि खुदावन ने सुना कि मुझ से नफरत की गई, इसलिए उसने मुझे ये भी वक्षा, सो उसने उसका नाम शमौन रखा, और फिर वो हामला हुई और उसके बेटा हुआ, तब उसने कहा, कि अब इस बार मेरे शोहर को मुझसे लगन होगी, क्योंके उससे मेरे तीन बेटे हुए, इसलिए उसका नाम लावी रखा ग करूँगी, इसलिए उसका नाम यहुदा रखा, फिर उसके उलाद होने में तौकफ हुआ।